Good morning student. हमारे पास थ्योरम है, fluid dynamics की थ्योरम है, Blasius theorem. Blasius theorem में क्या कह रहे हैं, सबसे पहले आपके पास इसकी स्टेटमेंट गिवन है। स्टेटमेंट में क्या आपके पास कि in a study two D irrotational flow, हम जितना भी कर रहे हैं टू डी में कर रहे हैं, तो क्या कह रहा है कि आपके हम स्टडी करेंगे two D irrotational flow given by the complex potential. Complex potential already हम पढ़ चुके हैं। कॉम्प्लेक्स पोटेंशियल आपके किसके इक्वल होता है, W equal to F Z. तो कह रहे हैं कॉम्प्लेक्स पोटेंशियल जब आपको गिवन है तो जो फ्लो है वो आपका इरोटेशनल है टू डी में। If the pressure force on the fixed cylindrical surface, कि आपके पास एक सिलेंड्रिकल सरफेस गिवन है सी, उसके ऊपर आपने क्या किया है, फोर्स अप्लाई किया है, ठीक है, उसके ऊपर फोर्स है और वो फोर्स किससे रिप्रेजेंट कर दिया आपने, एफ एक्स से वाई से, ठीक है। And a couple of moment M about the origin of the coordinate, आपके पास एक एम क्या है, आपके पास एक मोमेंट है और ये किसके अराउंड है, आपके ओरिजिन के अराउंड है, ओरिजिन ऑफ द कोऑर्डिनेट के अराउंड है आपके। And then the neglecting the external force, external force को हम नेग्लेक्ट कर रहे हैं, एक्सटर्नल फोर्स हमारे पास है ही नहीं, ठीक है। तो आपके पास क्या हो जाएगा, एक्स माइनस में आयोटा वाई किसके इक्वल है, आयोटा रो, रो आपके पास क्या आपकी ये डेंसिटी है, वॉल्यूम डेंसिटी है, ठीक है, बाई में टू आपके पास इंटीग्रेशन कर रहे हो, जो आपके पास कर्व है, सरफेस है, जो भी सिलेंड्रिकल सरफेस है कर्व, उसके अलोंग डी डब्ल्यू बाई में डी जेड का होल स्क्वायर इंटू में डी जेड, ठीक है। एम आपका क्या है, मोमेंटम है, और इसका रियल पार्ट आपके पास क्या आ जाएगा, माइनस में रो बाई में टू, ठीक है, density by two, C Z D Z by में integration along the cylinder Z D W by में डी जेड का स्क्वायर और डी जेड, ये आपको निकालना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, एक्स वाई आपने टू डायमेंशनल में ले लिया, एक्स और वाई में, ठीक है। ये आपके पास आपका सिलेंड्रिकल है, ठीक है, यहाँ पे ये सिलेंड्रिकल आपने एक सरफेस लिया है, डी एस सरफेस ले लिया है, ठीक है। यानी हम क्या कह रहे हैं, डी एस आपके पास क्या कोई एलिमेंट है, आर्क है, जो किस पे, पी पॉइंट पे, ये यहाँ पे आपने पी पॉइंट ले लिया और ये आपने क्या ले लिया, वो आर्क ले लिया है, जिसको आपने किससे डिनोट किया है, डी एस से डिनोट किया है, ठीक है। तो इसके ऊपर इस पॉइंट से जब आपके पास टेंजेंट बनाओगे, ये टेंजेंट रहा, अगर ये टेंजेंट क्या कह रहा है, एक्स एक्सिस के साथ क्या बनाएगा, थीटा बनाएगा, theta with the X axis, ये बना दिया, ठीक है। उसके बाद फिर हम क्या कह रहे हैं, इस पी के ऊपर क्या करेगा, प्रेशर लगेगा, ठीक है। तो पी के ऊपर जब प्रेशर लगेगा, प्रेशर को किससे डिनोट कर रहे हो आप, स्मॉल पी से, और इसके ऊपर प्रेशर, ये डिस्टेंस कितनी है आपकी, डी एस, ठीक है, आर्क जो लेके चले, एलिमेंट लेके चले, ये आर्क डी एस, तो इसके ऊपर जो प्रेशर लगेगा वो क्या है, पी डी एस, ठीक है, और इनवर्ड है। और आपके पास जो ये प्रेशर लगेगा, ये कह रहे हैं कि जैसे ये आपके पास सिलेंड्रिकल जो सरफेस है और इसके ये परपेंडिकुलर लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे ये प्रेशर लगा दिया और ये क्या एंगल आपका 90 का है, ठीक है, परपेंडिकुलर एंगल, सॉरी 90 डिग्री के एंगल पर ये प्रेशर आपके लगेगा उस सरफेस के ऊपर।
ठीक है, उसके बाद हम कंपोनेंट को अलग कर रहे हैं। देखो हम पहले भी करते थे, जैसे एक्स वाई में ये एंगल आपका थीटा बन रहा है तो आप इस वाले को एक्स एक्सिस के आप क्या लेते थे, मान लो ये आपके पास एक्स डायरेक्शन है, यहाँ तक एक्स डिस्टेंस है, तो आप एक्स एक्सिस के अलोंग, ये आर है सॉरी, तो एक्स एक्सिस के अलोंग जो एक्स को लेते थे वो आप क्या लेते थे, R cos theta, Y axis के अलोंग आप क्या लेते थे, आर साइन थीटा। ठीक है, अब वही एंगल आपके पास देखो ये थीटा है, ये आपके पास क्या है पाई बाई टू, तो ये आप ये मान लो कि आपके पास एक ट्रायंगल है, ट्रायंगल का ये एक्सटीरियर एंगल किसके इक्वल आता है, sum of the interior angle. ठीक है, तो ये आपका पाई बाई टू है, ये आपका क्या है थीटा है, तो ये वाला क्या हो गया पाई बाई टू प्लस में थीटा। तो डी एक्स के अलोंग जो आएगी वो आपके पास अब क्या रहेगी, पी डी एस, ये आपकी मान लो ये आपके पास इस तरीके से है, आपके पास एक डिस्टेंस है, ये मान लो कि आपके पास क्या है, ये इस तरीके की फॉर्म में मान लो आप समझने के लिए कि आपके पास अब क्योंकि ये तो यदि थीटा रहता तो इस तरीके से रह गया, अब आपके पास एंगल पाई बाई, ये जो एंगल है ये क्या हो गया पाई बाई टू प्लस में थीटा, तो एंगल इस तरीके से आएगा। ठीक है, अब वो एक्स एक्सिस के अलोंग ये वाली आपकी डिस्टेंस कितनी है पी डी एस, जैसे ये आर होती थी तो ये एक्स क्या होती थी आर कोस थीटा, ठीक है, और ये वाई क्या होती थी आर साइन थीटा। तो अब आपके पास एक्स है वो क्या आ जाएगी किस डायरेक्शन में, पी इंटू में डी एस जो आपकी डिस्टेंस है, और इंटू में कोस, अब थीटा क्या आएगा पाई बाई टू प्लस में थीटा। ठीक है, ये पी इंटू में डी एस, ये जो डिस्टेंस है आपकी जैसे आर लेते हो वही डिस्टेंस पी इंटू में डी एस, और कोस एंगल कितना है इसके बीच में, जब थीटा होता था थीटा लेते थे, लेकिन अब एंगल क्या है पाई बाई टू प्लस में थीटा। अब सेकंड क्वाड्रेंट में आ गया है कोस, और कोस सेकंड क्वाड्रेंट में आपका क्या होता है नेगेटिव। ठीक है, पाई बाई टू पे क्या हो जाएगा ये चेंज, तो आप यहाँ से आप वैल्यूज को भी लिख सकते हो। सिमिलरली आपने डी वाई ले लिया, डी वाई आपके पास क्या होता है P D S sine D ninety plus में थीटा, वही ये perpendicular. D x D Y क्यों ले रहे हो, क्योंकि जो भी कर रहे हैं हम इस स्मॉल आर्क के लिए कर रहे हैं, इसलिए हम इसको डी एक्स और डी वाई ले रहे हैं। ठीक है, उसके अलावा हम क्या अभी फोर्स, फोर्स उसने कहा है फोर्स एक्ट करेगा आपकी उस आर्क के ऊपर डी एस के ऊपर, तो डी एफ फोर्स हो जाएगा और वो किस तरीके के आएगा डी एक्स प्लस में iota D Y. D x की वैल्यू अभी अभी हम निकाल के आए हैं, आपके पास क्या थी कोस वाले में थी, हमारे पास ये क्या है कोस में है, सेकंड क्वाड्रेंट में जाएगा कोस क्या हो जाएगा नेगेटिव, और आपके पास 90 के ऊपर क्या हो जाएगा चेंज, तो ये आपके पास क्या माइनस में पी डी एस क्या हो जाएगा ये साइन थीटा। ठीक है, ये आपके पास सेम रहेगा, आपका सेकंड क्वाड्रेंट में साइन है पॉजिटिव रहेगा P D S cos theta. ठीक है, ये वैल्यू आपने यहाँ पे पुटअप कर दी है, माइनस में P D S sine theta plus में iota P D S cos theta. अब यहाँ पे नेगेटिव है, आपको पता है नेगेटिव वन किसकी इक्वल होता है आयोटा स्क्वायर की इक्वल, आपने आयोटा स्क्वायर की वैल्यू पुट कर दी, सेम लिख दिया। आयोटा पी और डी एस आपने कॉमन ले लिया, आयोटा पी और डी एस आपने कॉमन ले लिया, तो यहाँ पे क्या बच गया एक आयोटा साइन थीटा और ये कोस थीटा, तो आपने ये लिख दिया कोस थीटा प्लस में iota sine theta D S. अब आपने पहले ही किया है कि आपके पास क्या आया था, डी एक्स किसकी इक्वल था, ठीक है। डी एक्स आपने यहाँ पे ये वैल्यू निकाल रखी है डी एक्स की किसकी इक्वल है? पी डी एस ठीक है, और ये आपका साइन थीटा है, ठीक है। तो वही कह रहे हैं डी एस आपके पास क्या है, भाग की यहाँ पे है तो डी थीटा को आप क्या लिख सकते हो डी एक्स बाई में डी एस ठीक है। इसी तरीके से साइन थीटा है, इसको क्या पुट कर सकते हो लास्ट वाली वैल्यू से डी वाई बाई में डी एस डी एक्स। अब यहाँ से क्या है डी एस भी है, इसमें डी एस है, कॉमन ले लोगे, बाहर ये डिवाइड कर दोगे, सिर्फ ये बचेगी। आपको पता है जेड आपके पास यहाँ पे क्या है, एक्स प्लस में आयोटा वाई, ठीक है, कॉम्प्लेक्स में ले रहे हो तो डी जेड करोगे डी एक्स प्लस में आयोटा डी वाई, तो यहाँ पे ये वाला किसके इक्वल आ जाएगा, डी जेड के इक्वल। तो आपके पास जो फोर्स है आपने उस आर्क के ऊपर अप्लाई किया वो क्या हो गया, आयोटा पी डी जेड, ठीक है। फिर बर्नौली इक्वेशन है, बर्नौली इक्वेशन अप्लाई करेंगे, प्रेशर बाई में डेंसिटी प्लस में वन बाई में टू क्यू वेलोसिटी का square is equal to constant, constant हम के लेके चले। यहाँ से आपने क्या किया, डेंसिटी को कॉमन ले लिया। अब इरोटेशनल फ्लो है तो इरोटेशनल फ्लो में डेंसिटी आपकी क्या होती है, कांस्टेंट, तो ये आपकी क्या है, कांस्टेंट। तो पी इधर लेके चले के एलसीएम लोगे आप इसका, एलसीएम लोगे तो आपके पास क्या आ जाएगा, ये कंप्लीट के नीचे आ जाएगी और ये आपका डेंसिटी इसके साथ, और इधर से जब इसके साथ हो जाएगा जो, और ये उधर जाके सब्ट्रैक्शन में हो जाएगा, ठीक है। ये आपके पास क्या है, दोनों कांस्टेंट है, के भी कांस्टेंट है, डेंसिटी भी कांस्टेंट है रोटेशनल फ्लो में, तो दोनों कांस्टेंट है, तो आपके पास एक और कोई कांस्टेंट आपने ले लिया जो क्या है के वन, ठीक है, के वन ये आपके पास ये आ गया, ठीक है। फिर हमें क्या है, कॉम्प्लेक्स पोटेंशियल, कॉम्प्लेक्स पोटेंशियल निकाला था, कॉम्प्लेक्स पोटेंशियल आपके किसके इक्वल आया था, डी डब्ल्यू बाई में डी जेड माइनस में you plus में आयोटा we. You की वैल्यू आपने वहां पे की थी माइनस में क्यू कोस थीटा प्लस में आयोटा क्यू साइन थीटा, ठीक है। क्यू यहाँ से कॉमन ले लोगे माइनस में क्यू, तो ये क्या बन जाएगा प्लस का, ये क्या हो जाएगा नेगेटिव का। अब ये हमें पता है आपके पास क्या हो जाएगी, ये ए रेज टू पावर माइनस में आयोटा थीटा माइनस में ये क्या हो और ए रेज पर माइनस में आयोटा थीटा, ये ऑलरेडी हम निकाल चुके हैं, आप एक बार फिर देख लेना। तो डी जेड किसके इक्वल आ जाए, डी जेड किसके इक्वल है, डी एक्स प्लस में आयोटा डी वाई, इसका भी यूज करेंगे हम। इसके बाद डिवाइडेड कर दिया डी एस डी एस से और मल्टीप्लाई भी कर दिया, सेम लिख सकते हो। ये आपका क्या बन गया कोस थीटा, ये आपका क्या बन गया साइन थीटा और डी एस, ठीक है। ये आपको पता है आपका क्या बन जाएगा e raise to power iota theta D S, तो डी जेड की वैल्यू निकाल दी हमने इसी फॉर्म में e raise to power iota theta D S. अब एफ आपके पास क्या है, फोर्स गिवन है एक्स प्लस में आयोटा वाई, ठीक है, और वो आपने ऑलरेडी निकाला था, किसके इक्वल आया था, आयोटा पी डी जेड के इक्वल, ठीक है। अब ये सिर्फ फोर्स निकला था, सिर्फ किसके ऊपर निकला था, ये डी एस पार्टिकल के इक्वल, क्योंकि आपने डी एफ लिखा था वो इसके इक्वल आया था, और वो सिर्फ आपने किसके ऊपर निकाला था, डी एस, जो आपकी स्मॉल आर्क थी एट ए पॉइंट पी के ऊपर, ये जो स्मॉल आर्क थी इसके लिए। अब कंप्लीट के लिए निकाल रहे हैं तो क्या करेंगे, इंटीग्रेशन कर देंगे, जो भी कर्व है आपकी उस इंटीग्रेशन उस कर्व के रिस्पेक्ट, ठीक है। तो वही आपका पी की वैल्यू आपने अभी अभी जब आपने बर्नौली इक्वेशन से निकाली है वो वैल्यू पुट अप कर दोगे, डी जेड आपका ये है, ठीक है। बर्नौली इक्वेशन से आपने वैल्यू पुट की है, यहाँ से डी जेड की वैल्यू पुट कर दोगे इसमें, ये आ गया। अब आपको ये पता है यहाँ से आपका ये भी कांस्टेंट है, बाहर आ जाएगा, आयोटा है आपने। अभी आपके पास देखो के वन।
ठीक है, आप इसको ओपन करोगे iota K e raise to power iota theta D S है, के वन है, ठीक है। के वन तो कॉन्स्टेंट है, लेकिन अब बचा क्या, डी एस, ठीक है। आप ये कह रहे हो इंटीग्रेशन में, ये मान लो ये डी एक्स है और ये कंप्लीट इंटीग्रेशन है ए से ए, क्योंकि क्लोज इंटीग्रेशन है, जहाँ से चले हो वहीं पे आओगे, ए पॉइंट से चले तो ए पे आओगे, ठीक है। तो ए से ए डी एक्स, तो ये क्या हो जाएगा, एक्स की ए से ए, अपर लिमिट माइनस में लोअर लिमिट क्या हो जाएगी, जीरो। तो वही कर रहे हो आप, के वहाँ आपका क्या कॉन्स्टेंट है, e raise to power iota theta कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा, डी एस का इंटीग्रेशन करोगे, एस और क्लोज के रिस्पेक्ट में निकालोगे तो ये क्या बन जाएगा आपका इक्वल टू जीरो। तो सिर्फ क्या बचेगा आपका ये वाला, तो ये वाला आपने लिख दिया माइनस में आयोटा रो बाई में टू सी आपका क्लोज कर क्या होगा square e raise to power iota theta D S, ठीक है। एफ आपका ये आ गया। एफ के बाद फिर हम क्या कर रहे हैं, इसी एफ का कंजुगेट ले रहे हैं। कंजुगेट लेते हैं तो आपको पता है आयोटा किसमें चेंज हो जाएगा, नेगेटिव ऑफ फाइट में। तो एफ आपके पास क्या था, एक्स प्लस में आयोटा वाई, इसका कंजुगेट लिया तो क्या आ गया, एक्स माइनस में आयोटा वाई, ठीक है। ये आपका नेगेटिव था, कंजुगेट ले लिया तो ये क्या हो गया, पॉजिटिव। ये अब ये आपका क्या है, पॉजिटिव है, तो ये किसमें आ जाएगा, नेगेटिव में, negative iota theta D S. फिर हम क्या करें, मल्टीप्लाई और डिवाइड करें e raise to power iota theta से, e raise to power iota theta से मल्टीप्लाई भी कर दिया और डिवाइड भी कर दिया। अब आपके पास ये यहाँ से, ठीक है, मल्टीप्लाई के बाद अब क्या करेंगे, इसको आयोटा रो बाई में टू ये लिख सकते हो, कर क्या होगा square e raise to power, ये नेगेटिव है, ये भी ऊपर जाके क्या आएगा नेगेटिव, तो नेगेटिव टू आयोटा थीटा और e raise to power iota theta D S लिख सकते हैं इसको। यहाँ पे अब इसको छोड़ दो। नेक्स्ट आपके क्या निकालना था, मोमेंटम निकालना था, एम निकालना था। एम आपका मोमेंटम आपके पास क्या होता है, यूनिट मॉडुलस आर इंटू में डी एफ और इंटीग्रेशन आप जिस भी कर्व के अलोंग निकाल रहे हो ये आ जाएगा। अब ये आपके पास क्या है, इसमें क्रॉस प्रोडक्ट में तो ये लिख सकते हो आई जे के आर आपका क्या रहेगा, एक्स वाई दो टू डायमेंशनल में, तो थर्ड डायमेंशनल आपका जीरो हो जाएगा। डी एफ आप ऑलरेडी निकाल के आए थे, डी एक्स और डी वाई, तो डी एक्स की वैल्यू आपने सबसे पहले फाइंड आउट की थी माइनस में पी डी एस, ये आ जाएगा, और डी वाई की वैल्यू आप ये फाइंड आउट कर चुके हो, ठीक है। सबसे पहले वाले में जब हम स्टार्टिंग में ही कर रहे थे, ये रही हम आपके डी एक्स और डी वाई, ये वैल्यू आपने यहाँ पे पुटअप कर दिए, ये आ गए। उसके बाद क्या कर रहे हो, इसके आपने क्या निकाला, देखो ये क्या यूनिट मॉडुलस के अंदर है, जैसे ही आप इसमें यूनिट मॉडुलस लोगे तो पहले क्या आ जाएगा, X P D S cos theta, ये वाला है आपके पास, ये वाला, ठीक है। उसके बाद सेकंड वाला ये क्या है, नेगेटिव नेगेटिव करोगे तो क्या हो जाएगा, positive P Y D S sine theta, ठीक है, आ जाएगा। यही आपने ये यहाँ पे लिख रखी है। फिर आप क्या कर रहे हो, यहाँ से पी एक्स आपने एक साइड कर लिया है। अब ये डी एस डी एस को आपने कॉमन ले लिया, दोनों से डी एस को आपने कॉमन बाहर ले लिया है, ठीक है। बाहर जैसे ही आप कॉमन लेके आए हो, डी कोस थीटा की वैल्यू आप जैसे पहले पुटअप कर रहे हो डी एक्स बाई में डी एस, साइन थीटा की क्या थी डी वाई बाई में डी एस, ये वैल्यू पुट कर दी है। उसके बाद आपके पास ये आ गई, देखो इंटीग्रेशन आपके क्लोज कर भी है, पी एक्स पी दोनों में से कॉमन ले लीजिए, क्या बच एक्स डी एक्स बाई में डी एस प्लस में वाई डी वाई बाई में डी एस डी एक्स, ठीक है। इधर आपके पास पी एक्स ये क्या बच गया, डी एस से डी एस डिवाइड कर देंगे, X D Y X D X plus में वाई डी एक्स, ठीक है। अब पी आपका क्या है, प्रेशर है, प्रेशर की वैल्यू आप जैसे निकाल के आए हो बर्नौली इक्वेशन में वो वैल्यू पुट कर, ठीक है। यहाँ पे कहीं कंफ्यूज हो कि आप डी एक्स की कोस थीटा की वैल्यू आप क्या ले रहे हो, डी एक्स बाई में डी एस, तो इसके लिए कंफ्यूज मत होना क्योंकि आपके पास जो दे रखी है पहले ही हमने स्टार्टिंग में जब यहाँ से दे रखी है, देखो ये आपने ये जो थीटा एंगल है ये थीटा एंगल हो गया, ठीक है। ये आपके पास ये क्या ले रखी है आपने, डी एस डिस्टेंस जो यहाँ से प्रेजेंट हो रही है डी एस डिस्टेंस, ठीक है। और ये आपके पास क्या हो जाएगी डी एक्स, और यहीं से आपके पास जो परपेंडिकुलर डिस्टेंस जाएगी वो क्या हो जाएगी आपकी डी वाई, ठीक है। तो यहाँ से जब कोस थीटा लोगे, कोस थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, बेस बाई में हाइपोटेन्यूज, तो डी एस बाई में D X, sorry D X by में डी एस। साइन थीटा करोगे, साइन थीटा आपको पता है परपेंडिकुलर बाई में हाइपोटेन्यूज, तो डी वाई बाई में डी एस, ठीक है। तो यहाँ से वैल्यूज ले रही हुई, कहीं कंफ्यूज हो कि पता नहीं कहाँ से आ गई है, ठीक है। तो आपके पास ये वैल्यूज हैं, आपने यहाँ पे वैल्यूज रखी, ये आ गई। फिर आपने यहाँ से ये के वन के साथ इसकी मल्टीप्लाई कर दें, इसके साथ अलग अलग आपने इंटीग्रेशन ले लिया है, ठीक है। फिर ये वही इंटीग्रेशन है, के वन कांस्टेंट है आपके पास, कर क्लोज कर्व के साथ है, क्लोज कर्व के साथ इंटीग्रेशन करोगे तो ये किसके इक्वल आ जाएगा, जीरो के इक्वल, सिर्फ ये इंटीग्रेशन बच जाएगा, ठीक है। अब आप यहाँ से फिर से डी एक्स की वैल्यू, जैसे ही आपके पास कोस थीटा क्या आया था आपके पास डी एक्स बाई में डी एस, तो डी एक्स की वैल्यू यहाँ से क्या आएगी, डी एस इंटू में कोस थीटा, वो वैल्यू आपने यहाँ पे पुट कर दी, ठीक है। वाई वाले में पुट कर दी, डी एस को आपने दोनों से कॉमन बाहर लिख दिया है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपके पास क्या है, ये वाली आपके पास वैल्यू आई है मोमेंटम की, ठीक है। तो ये किसका रियल पार्ट है, ये रियल पार्ट है, यहाँ पे कोई आयोटा नहीं है, ठीक है। लेकिन आप किस में चल रहे हो, कॉम्प्लेक्स में, कॉम्प्लेक्स में चल रहे हो तो किसी न किसी का रियल पार्ट होगी। तो हम कह रहे हैं ये आपकी रियल पार्ट है, इसको हमने रियल पार्ट में लिखा है माइनस में आयोटा बाई टू कॉम्प्लेक्स सी क्या उसके। अब यहाँ पे देखो एक्स प्लस में आयोटा वाई और कोस थीटा माइनस में आयोटा साइन थीटा डी एस का, ठीक है। ये किसका है, इसका। अब यहाँ से ये देखो ये आपके पास क्या है, इसके यदि मल्टीप्लाई करोगे रियल पार्ट करोगे तो एक्स के साथ कोस थीटा ये आपका ठीक है, फिर एक्स के साथ ये साइन वाला आयोटा आ जाएगा, ये इमेजनरी चला जाएगा, आयोटा वाई कोस के साथ करोगे इमेजनरी आयोटा वाई और आयोटा, ये negative and negative iota square के ओके क्या हो जाएगा पॉजिटिव वाई साइन थीटा, तो ये आपका रियल पार्ट में आ जाएगा। तो रियल पार्ट लिख रखा है इन इसका, इमेजनरी हमने छोड़ दिया है। तो आपका किसका, इसका रियल पार्ट ये आपका क्या है? जेड एक्स प्लस में आयोटा वाई किसकी इक्वल है? जेड की इक्वल ये आपका क्या e raise to power minus में आयोटा थीटा इसने लिख दिया इसको जेड और इसको ये और डी एस उसके बाद रियल पार्ट है, आपका ये आपने लिख, आ चुका है। अब देखो हमारे पास क्या है? डी डब्ल्यू बाई में डी जेड की वैल्यू निकाली थी आपने एफ़ की। ये देखो आपके पास आयोटा पी बाई में टू कर्व क्या e raise to power minus में two iota theta e raise to power iota theta D S ठीक है, ये आपके पास किसकी आपके वैल्यूज आ चुकी है। अब इन वैल्यूज को आपने यहाँ पे पुट कर दिया है। ठीक है, इसको आपने सेम उसी की फॉर्म में बनाने की कोशिश की रेज टू पावर माइनस में टू आयोटा थीटा इंटू में e raise to power iota theta D S ठीक है, अब वापस आ जाओ। माइनस में अब ये जेड है जेड को यहाँ पे लिख दो। आपने यहाँ पे क्या लिखा है? क्यू का स्क्वेयर और सेकंड आपने क्या किया? E raise to power minus में टू आयोटा थीटा ठीक है, और थर्ड आपके पास क्या? E raise to power iota theta D S इन वैल्यूज को आपने क्या लिखा है? इसके इक्वल लिखा है, ठीक है। अब सबसे पहले तो आ जाओ डी डब्ल्यू बाई में डी जेड की वैल्यू आपने क्या लेते थे? माइनस में क्या e raise to power minus में आयोटा थीटा। जब इसका स्क्वेयर करोगे तो आपके पास इसका भी स्क्वेयर करोगे, ठीक है, इसका नेगेटिव का स्क्वेयर करोगे पॉजिटिव, ये क्यू का स्क्वेयर और e raise to power minus में टू आयोटा थीटा, ठीक है। तो इसके और इससे आपका क्या आ गया? इसका स्क्वेयर आ गया, ये आपने लिख दिया। फिर आपके पास क्या है? डी एस है, ठीक है, डी एस की वैल्यू है, सॉरी हाँ हाँ e raise to power iota theta D S है, ये आपने डी जेड की वैल्यू निकाली थी पहले, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कर दोगे? डी जेड, ये आ गया आपका रियल पार्ट ऑफ इसका। यही आपको उसने क्या कहा था आपके पास मोमेंटम आएगा रियल पार्ट ऑफ दिस, तो यही आपने दिखा दिया है, यही आपकी क्या है बेसिस थ्योरम है, ठीक है।